इस वीडियो में हम लोग Bihar board वर्ग सात प्रश्नावली एक पॉइंट दो का प्रश्न संख्या बारह से देखने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने प्रश्न संख्या ग्यारह तक देख लिया। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के देख लीजिए। तो चलिए प्रश्न संख्या बारह को समझते हैं हम अपने कॉपी में। तो यहाँ पर देखिए अध्याय एक प्रश्नावली एक पॉइंट दो और वर्ग है सातवीं। इसमें प्रश्न संख्या बारह में कह रहा है दस प्रश्नों वाले एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए पाँच अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं एवं प्रयत्न नहीं किए गए प्रश्नों के लिए शून्य दिया जाता है। प्रश्नों को समझिए, प्रश्न में क्या कह रहा है। प्रश्न में कह रहा है दस प्रश्नों वाले एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए पांच अंक दिए जाते हैं। इसका कहने का मतलब है एक कक्षा में जो है दस प्रश्नों का क्या हो रहा है, टेस्ट हो रहा है, जिसमें से प्रत्येक सही उत्तर के लिए, प्रत्येक सही उत्तर मतलब एक प्रश्नों का सही उत्तर देने के लिए इनको पांच अंक दिए जाते हैं। आगे कह रहा है और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं। आगे क्या कह रहा है, प्रत्येक गलत, इसका मतलब है एक गलत उत्तर के लिए जो है इनको दो अंक काट लिए जाते हैं। माइनस दो का मतलब है कि यहाँ पर इनको दो अंक क्या होता है, काट लिए जाते हैं अगर एक गलत उत्तर देते हैं तो। एवं प्रयत्न नहीं किए गए प्रश्नों के लिए शून्य दिया जाता है। और इसमें कह रहा है प्रयास अगर हम नहीं करते हैं जिस प्रश्नों का, तो उस प्रश्नों के लिए शून्य अंक दिया जाता है। तो पहला नंबर में कह रहा है मोहन चार प्रश्नों का सही और छह प्रश्नों का गलत उत्तर देता है, उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं। प्रश्नों को समझिए, इसमें हमने इतना तो बता दिया। इसमें क्या कह रहा है, मोहन जो है चार प्रश्नों का सही उत्तर दे रहा है और छह प्रश्नों का क्या कह रहा है, गलत उत्तर दे रहा है। तो कह रहा है उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं। तो इसमें देखिए सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक, इसके बाद गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक पहले लिख लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर देखिए हमने लिख दिया सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक। सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक कितना हो जाएंगे, तो देखिए यहाँ पर मोहन जो है कितने प्रश्नों का सही उत्तर दे रहा है, चार प्रश्नों का, तो यहाँ पर लिख देंगे चार। तो हमें पता है यहाँ पर देखिए इसमें जो है एक प्रश्नों का अगर हम सही उत्तर देते हैं तो हमें पांच अंक दिए जाते हैं, तो इसमें चार प्रश्नों का ये सही उत्तर दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, चार को हम पांच से गुना कर देंगे। अगर एक प्रश्नों का सही उत्तर दे रहा है तो पांच अंक दिए जा रहा है, तो इसमें चार प्रश्नों का ये सही उत्तर दे रहा है तो चार को हम क्या करेंगे, पांच से गुना करेंगे, तो यहाँ पर हो जाएंगे चार पंचे के बीस। तो यहाँ पर देखिए मोहन को जो है चार प्रश्नों का सही उत्तर देने के लिए इनको प्राप्त अंक मिल रहा है बीस। अब यहाँ पर देखिए ये छह प्रश्नों का गलत उत्तर दे रहा है, तो यहाँ पर लिखेंगे गलत उत्तर के लिए, गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक, गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक कितना हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या कितना गलत उत्तर दे रहे हैं, छह प्रश्नों का गलत उत्तर दे रहे हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे छह। और यहाँ पर देखिए फिर से हम यहाँ पर गुना का चिन्ह देंगे और यहाँ पर देखिए एक गलत उत्तर देने के लिए इनको माइनस दो अंक दिए जाते हैं, यानी कि दो अंक काट लिए जाते हैं। तो हम इनको क्या करेंगे, माइनस दो से गुना कर देंगे। यहाँ पर देखिए अगर यहाँ पर एक प्रश्नों का ये गलत उत्तर देता है तो इनको दो अंक काट लिए जाते हैं। तो यहाँ पर ये कितने प्रश्नों का गलत उत्तर दे रहे हैं, छह प्रश्नों को, तो हम छह से क्या करेंगे, माइनस दो को गुना कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए छह को जब हम दो से गुना करेंगे, छह दूनी के बारह, और ये है माइनस में और इनके पीछे कुछ भी चिन्ह, इसका मतलब ये प्लस में, तो प्लस को जब माइनस गुना करेंगे तो माइनस का चिन्ह। तो यहाँ पर देखिए ये जो है इनको जो है सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक बीस मिले और गलत उत्तर के लिए यहाँ पर इनको बारह अंक काट लिए जा रहे हैं। माइनस बारह का मतलब है बारह अंक इनको काट लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर इससे आगे कह रहा है प्रश्न में पहला नंबर में उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं, तो उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं, तो हम यहाँ पर लिख देंगे प्राप्त अंक। तब उसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे अब, या फिर लिख सकते हैं तब। तब यहाँ पर लिखेंगे प्राप्त अंक, प्राप्त अंक, प्राप्त अंक निकालने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे तो हमें पता चल जाएगा इनको प्राप्त अंक कितना मिला है। तो दोनों को जोड़ दीजिए बीस और इसमें जोड़ देंगे कितना को, माइनस बारह को, तो हमें प्राप्त अंक पता चल जाएगा। अब कहिएगा प्राप्त अंक तो यहाँ पे दिया हुआ है, तो फिर से क्यों प्राप्त अंक हमने लिख दिया। तो ये देखिए ये सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक है और ये गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक है, और इसको कह रहा है पूरा का प्राप्त अंक निकालने के लिए, तो पूरा का प्राप्त अंक क्या हो जाएगा, हम इन दोनों को जोड़ देंगे तो बीस और जोड़ दिए माइनस बारह। तो देखिए ये है बीस तो लिख दीजिए बीस, और यहाँ पर प्लस को जब माइनस गुना करेंगे तो माइनस का चिन्ह, ये बारह है तो बारह लिख दीजिए, पीछे या चिन्ह लगा दीजिए, और इसको जब हल करेंगे तो देखिए बीस में से हम बारह को घटाएंगे तो आठ, ये हो गया प्राप्त अंक। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या बारह का पहला नंबर देख लिया। अब हम देख लेते हैं दूसरा नंबर। अब देखिए प्रश्न संख्या बारह का दूसरा नंबर। दूसरा नंबर में कह रहा है रेशमा के पांच उत्तर सही है और पांच उत्तर गलत है, उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं। इसमें भी हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक, तो यहाँ पर लिख दीजिए सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक। सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक कितने हो जाएंगे, तो यहाँ पर देखिए रेशमा कितने उत्तर का दे रहा है यहाँ पर सही, तो यहाँ पर देखिए पांच प्रश्न का उत्तर सही दे रहा है रेशमा, तो यहाँ पर लिख देंगे पांच। और यहाँ पर देखिए एक प्रश्न का सही उत्तर देने के लिए कितना अंक मिलते हैं, यहाँ पर देखिए इसमें देखिए यहाँ पर अगर एक प्रश्न का सही उत्तर देने के लिए इनको कितना अंक मिलता है, पांच अंक मिलता है। तो यहाँ पर ये पांच प्रश्न का सही उत्तर दे रहा है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पांच से गुना कर देंगे, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, पांच को पांच से गुना करेंगे तो पच्चीस। तो यहाँ पर देखिए सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक कितना मिल गया, पच्चीस अंक मिल गया। अब लिखेंगे गलत उत्तर के लिए, यहाँ पर लिखेंगे गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक, गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक कितने हो जाएंगे, कितने प्रश्न का उत्तर गलत दे रहे हैं, पांच प्रश्न का उत्तर जो है यहाँ पर गलत दे रहे हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे पांच प्रश्न का उत्तर। और यहाँ पर देखिए एक प्रश्न का अगर उत्तर गलत देता है तो कितना अंक काट लिया जाता है, यहाँ पर देखिए गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक क्या होता है, काट लिया जाता है, यानी कि माइनस दो अंक दिया जाता है इसमें। तो यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस दो से गुना कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर पाँच को हम अगर दो से गुना करेंगे तो पाँच दूनी के दस, और इसके पीछे कुछ भी चिन्ह मतलब में प्लस में है और ये माइनस में, प्लस को जब माइनस गुना करेंगे तो माइनस का चिन्ह। तो यहाँ पर देखिए इसका सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक मिले पच्चीस और गलत के लिए यहाँ पर मिले इनको माइनस दस अंक, यानी कि दस अंक इनको काट लिया गया है। तो कह रहा है उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं, तो उसके द्वारा प्राप्त अंक, तो यहाँ पर लिखेंगे तब प्राप्त अंक, प्राप्त अंक, प्राप्त अंक कितना हो जाएंगे, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे तो हमें पता चल जाएगा प्राप्त अंक इसका। तो यहाँ पर लिखेंगे पच्चीस प्लस में माइनस दस को जोड़ दीजिए, तो यहाँ पर कितना हो जाएंगे प्राप्त अंक, तो यहाँ पर देखिए पच्चीस है तो लिख दीजिए पच्चीस, और प्लस को जब माइनस से गुना करेंगे तो माइनस का चिन्ह, और ये दस है तो दस। तो यहाँ पर देखिए पच्चीस में से हम दस को घटाएंगे तो पंद्रह, तो इसका प्राप्त अंक कितना निकल गया, पंद्रह निकल गया। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या बारह का दूसरा नंबर भी समझ गया। अब हम देख लेते हैं तीसरा नंबर को। अब देखिए प्रश्न संख्या बारह का तीसरा नंबर, तीसरा नंबर में है हीना ने कुल सात प्रश्न किए हैं, उनमें से दो का उत्तर सही है और पांच का उत्तर गलत है, तो उसे कितने अंक प्राप्त होते हैं। प्रश्नों को समझिए क्या कह रहा है। प्रश्न में कह रहा है हीना जो है कुल सात प्रश्न को हल किए, जिसमें से दो का उत्तर वो सही दे रहे हैं और पांच का वो जो है उत्तर गलत दे रहे हैं, तो कह रहा है उसे कितने अंक प्राप्त हुए वो आपको बताना है। तो इसमें सबसे पहला क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक, तो यहाँ पर लिख दीजिए सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक। सही उत्तर के लिए प्राप्त अंक कितना हो जाएंगे, तो यहाँ पर देखिए एक प्रश्न, यहाँ पर देखिए टोटल कितने प्रश्न का सही उत्तर दे रहे हैं, दो प्रश्नों का, तो यहाँ पर लिख दीजिए दो। और यहाँ पर हमें पता है एक प्रश्न का जब उत्तर सही देते हैं तो हमें कितना अंक मिलता है, पांच अंक। तो यहाँ पर देखिए ये दो प्रश्न का उत्तर सही दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको पांच से गुना कर देंगे। एक प्रश्न के लिए पांच अंक मिल रहे हैं तो दो प्रश्नों के लिए कितना हो जाएंगे, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पांच को दो से गुना कर दीजिए या फिर दो को पांच से गुना कर दीजिए, तो हमें पता चल जाएंगे। तो यहाँ पर हो जाएंगे पांच दूनी के दस अंक। तो यहाँ पर देखिए इसको दस अंक मिल रहे हैं। आगे कह रहा है पांच का उत्तर गलत दे रहे हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे गलत के लिए, गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक। गलत उत्तर के लिए प्राप्त अंक कितने हो जाएंगे, कितने प्रश्न का उत्तर यहाँ पर गलत दे रहे हैं, पांच प्रश्न का, तो यहाँ पर लिखेंगे पांच प्रश्न का उत्तर गलत दे रहे हैं पांच। और यहाँ पर एक प्रश्न का अगर उत्तर गलत देता है तो दो अंक क्या होता है, काट लिया जाता है, यानी कि माइनस दो अंक दिया जा रहा है, माइनस दो अंक दिया जा रहा है। तो यहाँ पर पांच प्रश्नों का ये गलत उत्तर दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, पांच से इनको गुना कर देंगे। तो यहाँ पर कितना हो जाएंगे, पांच को अगर हम दो से गुना करें तो पांच दूनी के दस, और प्लस को जब माइनस गुना करेंगे तो माइनस। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर अगर ये दो प्रश्न का उत्तर सही दे रहा है तो इसको दस अंक दिया जा रहा है, और यहाँ पर अगर ये पांच प्रश्न का गलत उत्तर दे रहा है तो इनको माइनस दस अंक, यानी कि दस अंक काट लिया जा रहा है। तब यहाँ पर लिखेंगे तब, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, तो उसे कितने अंक प्राप्त होते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे तब यहाँ पर प्राप्त अंक, प्राप्त अंक, प्राप्त अंक कितने हो जाएंगे, तो प्राप्त अंक कितने हो जाएंगे, इनको जोड़ देंगे हम, दस में हम जोड़ देंगे माइनस दस को, तो जोड़िए इसमें, तो यहाँ पर देखिए दस है तो दस प्लस जब माइनस गुना करेंगे तो माइनस का चिन्ह, और ये दस है तो दस। अब देखिए दस में से हम दस को हटाएंगे तो शून्य। तो ये अगर इसको देखिए यहाँ पर, ये अगर यहाँ पर सात प्रश्न में से अगर दो प्रश्नों का उत्तर सही देता है और पांच प्रश्नों का उत्तर गलत देता है तो हम कहेंगे इसको जो है टोटल शून्य अंक प्राप्त होंगे। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या बारह को देख लिया। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या तेरह को। अब देखिए प्रश्न संख्या तेरह में क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या तेरह कह रहा है एक सीमेंट कंपनी को सफेद सीमेंट बेचने पर आठ रुपये प्रति बोरी की दर से लाभ होता है और ग्रे यानी कि स्लेटी रंग की सीमेंट बेचने पर पाँच रुपये प्रति बोरी की दर से हानि होती है। प्रश्नों को समझिए, प्रश्न में क्या कह रहा है। प्रश्न में कह रहा है एक सीमेंट कंपनी है जो सफेद और स्लेटी रंग के सीमेंट बेच रहा है, दो तरह का सीमेंट बेच रहा है, जिसमें से देखिए सफेद सीमेंट बेचने पर प्रति बोरी यानी कि एक बोरी पर इनको आठ रुपये का लाभ होता है यानी कि फायदा होता है, और ग्रे स्लेटी रंग, स्लेटी रंग का सीमेंट बेचने पर जो है प्रति बोरी यानी कि एक बोरी पर पाँच रुपये का क्या होता है, हानि होता है यानी कि घाटा होता है। तो यहाँ पर तेरह का ए नंबर में कह रहा है किसी महीने में वह कंपनी तीन हजार बोरियां सफेद सीमेंट और पाँच हजार बोरियां स्लेटी सीमेंट का बेचता है, उसका लाभ अथवा हानि क्या होगा वो आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें पता है सफेद सीमेंट का एक बोरी बेचने पर इनको आठ रुपए का क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं एक बोरी सफेद सीमेंट बेचने पर लाभ, लाभ बराबर कितना रुपया लाभ हो रहा है, आठ रुपया, हमें पता है। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर ये जो है कितना बोरियां बेच रहा है सीमेंट, यहाँ पर देखिए सफेद सीमेंट जो है तीन हजार बोरियां बेच रहा है। तो एक बोरियां पर अगर इनको आठ रुपया लाभ हो रहा है तो तीन हजार बोरियां पर कितना लाभ हो जाएंगे, तीन हजार बोरियां सफेद सीमेंट बेचने पर लाभ बराबर कितना हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या करेंगे हम, आठ से जो है या तो आठ से तीन हजार को गुना कीजिए या फिर तीन हजार को आठ से गुना कर दीजिए। तो हम यहाँ पर आठ से, आठ से जो है तीन हजार को गुना कर देते हैं। अब कहिएगा तीन हजार से हमने क्यों गुना किया, तो हमें पता है एक बोरी सफेद सीमेंट बेचने पर इनको आठ रुपया का लाभ हो रहा है, तो तीन हजार बोरिया ये सफेद सीमेंट बेच रहा है तो कितना लाभ होगा। तो हम क्या करेंगे, आठ से तीन हजार को गुना कर देंगे। तो आठ को तीन से गुना करेंगे तो आठ तिरिके चौबीस, और यहाँ पर इसमें तीन शून्य है तो तीन शून्य इस तरह से डाल दीजिए। तो ये इनका लाभ हो गया। यहाँ पर सफेद सीमेंट की तीन हजार सफेद सीमेंट की बेचने पर इनको लाभ जो है इतना रुपया का हो रहा है। अब यहाँ पर देखिए इसमें क्या कह रहा है, यहाँ पर देखिए अगर एक बोरी सीमेंट यहाँ पर जो है स्लेटी रंग का बेच रहा है तो इनको कितना रुपया का हानि हो रहा है, पाँच रुपये का हानि हो रहा है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं।
हानि कितना हो रहा है? पाँच रुपये का। पाँच रुपया का क्या हो रहा है? हानि हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए कितनी बोरा ये सीमेंट बेच रहा है स्लेटी सीमेंट, पाँच हजार बोरियां। तो यहाँ पर लिख देंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसमें लिखेंगे पाँच हजार बोरियां। पाँच हजार बोरिया जो है यहाँ पर ये स्लेटी सीमेंट बेच रहा है। बेचने पर हानि बराबर कितना हो जाएंगे, कितना का हानि हो जाएंगे? तो यहाँ पर लिखेंगे हम पाँच गुने पाँच हजार, पाँच हजार। तो यहाँ पर देखिए पाँच को पाँच गुना करेंगे पच्चीस और तीन शून्य तो तीन शून्य डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए इसमें सफ़ेद सीमेंट ये बेचने पर इनको टोटल जो है चौबीस हजार का लाभ हो रहा है और यहाँ पर देखिए स्लेटी सीमेंट बेचने पर इनको पच्चीस हजार का क्या हो रहा है, हानि हो रहा है। तो ज़्यादा कौन है, लाभ या हानि वाले? यहाँ पर देखिए इसमें चौबीस हजार है और ये पच्चीस हजार है। तो यहाँ पर देखिए लाभ जो है, लाभ कम हो रहा है और हानि ज़्यादा हो रहा है। लाभ सॉरी यहाँ पर लाभ कम हो रहा है और हानि ज़्यादा हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, हानि देखेंगे, तो हानि निकालेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे हानि बराबर, हानि बराबर क्या हो जाएंगे, हानि में से हम लाभ को घटाएंगे। पच्चीस हजार में से हम क्या करेंगे, चौबीस हजार को घटा देंगे। तो यहाँ पर देखिए इनको जो है एक हजार रुपया क्या हुआ, हानि हुआ, ये जो है इनको हानि हुआ। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या तेरह का पहला नंबर देख लिया। अब हम देख लेते हैं दूसरा नंबर को। अब देखिए प्रश्न संख्या तेरह का बी नंबर। बी नंबर में कह रहा है यदि बेची गई सफेदी सीमेंट की बोरियों की संख्या चौंसठ सौ है तो कंपनी की स्लेटी सीमेंट की कितनी बोरियां बेचनी चाहिए ताकि न तो उसे लाभ हो और न ही हानि। तो इसमें देखिए यहाँ पर जो है सफेदी सीमेंट की बोरियों की संख्या दिया हुआ है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं की संख्या दिया हुआ है, कितना दिया है, चौंसठ सौ। तो यहाँ पर देखिए बेची गई सफेद सीमेंट की बोरियों की संख्या इसमें दिया हुआ है चौंसठ सौ है। सफेदी सीमेंट की बोरियों की संख्या बेचने पर जो है इसको लाभ हो रहा है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, लाभ निकालेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे बेची गई सफेद सीमेंट की बोरियों पर लाभ, पर लाभ, लाभ बराबर कितना हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए सफेदी सीमेंट पर कितना रुपया लाभ हो रहा है, सफेदी सीमेंट बेचने पर जो है आठ रुपया प्रति बोरा, एक बोरा पर जो है आठ रुपया लाभ हो रहा है। तो यहाँ पर चौसठ सौ बोरा पर कितना हो जाएंगे, तो आठ गुने चौसठ सौ कर देंगे या चौसठ सौ गुने आठ कर देंगे, चौसठ सौ। तो यहाँ पर देखिए चार को हम आठ से गुना करेंगे तो आठ चौके बत्तीस के दो, हाथ में तीन, आठ को छः से गुना करेंगे तो आठ छः अड़तालीस और तीन इक्यावन हो गया, और इसमें दो शून्य तो दो शून्य डाल दीजिए। तो यहाँ पर देखिए बेची गई सफेद सीमेंट की बोरियों की संख्या इतना है और इस पर जो लाभ जो है यहाँ पर इक्यावन हजार दो सौ निकला है। तो कह रहा है स्लेटी सीमेंट की कितनी बोरियां बेचे ताकि न तो इसे लाभ हो और न ही हानि। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बेची गई स्लेटी सीमेंट सीमेंट की बोरियों की संख्या, बोरियों की संख्या, बोरियों की संख्या बराबर क्या हो जाएंगे, तो हम इसमें क्या करेंगे, इसका जो लाभ निकला है उसमें हम क्या करेंगे, इक्यावन हजार दो सौ में हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसमें जो है स्लेटी सीमेंट पर एक बोरियां बेचने पर कितना रुपया का हानि हो रहा है, यानी कि घाटा हो रहा है, तो इसमें जो है पाँच रुपया का हानि हो रहा है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पाँच से भाग दे देंगे। पाँच इसमें क्या करेंगे, भाग देंगे तो इसमें बोरियों की संख्या निकल जाएंगे, बेची गई स्लेटी सीमेंट की बोरियों की संख्या निकल जाएंगे। तो यहाँ पर हम निकाल देते हैं, भाग कर देते हैं पाँच से। इसमें जब पाँच से भाग कीजिएगा तो यहाँ पर निकल जाएंगे बारह सौ चालीस बोरियां। अगर हम यहाँ पर बारह सौ चालीस बोरियां अगर हम बेचे स्लेटी सीमेंट, तो यहाँ पर इसमें जो है इसके बराबर ये हो जाएंगे, यानी कि ना ही इसको लाभ होगा और ना ही हानि। इसको जब हम यहाँ पर गुना करें पाँच से तो इसके बराबर ये दोनों आ जाएंगे आपस में। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या तेरह का बी नंबर भी इस वीडियो में देख लिया। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या चौदह को। अब देखिए प्रश्न संख्या चौदह में कह रहा है, एक विद्युत कंपनी प्रत्येक रंगीन टीवी पर अस्सी रुपये का लाभ कमाता है और प्रत्येक रेफ्रिजरेटर पर साठ रुपये का हानि होता है। प्रश्नों को समझिए, प्रश्न में क्या कह रहा है। प्रश्न में कह रहा है एक विद्युत कंपनी है जो प्रत्येक रंगीन टीवी यानी कि एक रंगीन टीवी को बेचने पर जो है अस्सी रुपया का लाभ कमाता है, यानी कि फायदा होता है इनको, और प्रत्येक रेफ्रिजरेटर यानी कि एक रेफ्रिजरेटर को बेचने पर जो है इनको साठ रुपये का हानि होता है, यानी कि घाटा होता है। तो चौदह का ए नंबर में कह रहा है कंपनी जो है पाँच हजार रंगीन टीवी बेच रहा है और चार हजार रेफ्रिजरेटर बेच रहा है एक महीने में। तो कह रहा है कंपनी को कितना लाभ या हानि होगा वो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए एक पर हमें पता है एक रंगीन टीवी बेचने पर अस्सी रुपये का क्या होता है, इनको हानि होता है, सॉरी लाभ होता है। तो यहाँ पर लिख देंगे टीवी बेचने पर लाभ या फिर टीवी पर लाभ कितना हो रहा है, अस्सी रुपया का, अस्सी रुपया का एक रंगीन टीवी पर इसे लाभ हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये रंगीन टीवी कितना बेच रहा है, पाँच हजार रंगीन टीवी बेच रहा है, तो पाँच हजार पर लाभ निकालेंगे, पाँच हजार रंगीन टीवी पर लाभ, लाभ कितना हो जाएंगे, तो हम अस्सी से हम पाँच हजार में गुना कर देंगे या फिर पाँच हजार में अस्सी से गुना कर देंगे। तो यहाँ पर अस्सी गुने लिख देंगे पाँच हजार, पाँच हजार। अब इसको गुना कीजिए तो आठ को हम पाँच से गुना करेंगे तो आठ पाँच एक चालीस, और इसमें देखिए अब आठ से हम पाँच को गुना किए तो चालीस, इसमें एक शून्य बचा है तो एक शून्य उतार दीजिए, और इसमें तीन शून्य है तो तीन शून्य उतार दीजिए, एक दो तीन शून्य। तो ये इसका लाभ हो गया। एक रंगीन टीवी बेचने पर अस्सी रुपया का लाभ हो रहा है, तो पाँच हजार रंगीन टीवी बेचने पर जो है इसको कितना का लाभ हो जाएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, यानी कि चार लाख का लाभ हो जाएगा, यानी कि फायदा हो जाएगा। अब देख लेते हैं हम यहाँ पर देखिए इसके बाद हानि निकालते हैं। अब हानि एक रेफ्रिजरेटर पर, एक रेफ्रिजरेटर रेटर पर हानि बराबर, हानि कितना रुपया हो रहा है एक रेफ्रिजरेटर पर, साठ रुपया का, साठ रुपया का हानि हो रहा है। ये कितना रेफ्रिजरेटर बेच रहा है, चार हजार रेफ्रिजरेटर बेच रहा है, तो चार हजार पर हानि निकालेंगे। इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, लिखेंगे चार हजार रेफ्रिजरेटर पर हानि बराबर, हम क्या करेंगे साठ गुने कर देंगे, साठ गुने कितना कर देंगे, कितना बेच रहा है यहाँ पर चार हजार, तो चार हजार कर देंगे, चार हजार। अब इसको गुना कीजिए, छः को हम चार से गुना करेंगे, छः चौके चौबीस, इसमें एक शून्य है तो एक शून्य उतार दीजिए, इसमें तीन शून्य है तो तीन शून्य, एक दो तीन शून्य। तो यहाँ पर देखिए इसको जो है दो लाख चालीस हजार का क्या हो रहा है, हानि हो रहा है, यानी कि घाटा हो रहा है रेफ्रिजरेटर बेचने पर, इतना रेफ्रिजरेटर बेचने पर इसको दो लाख चालीस हजार का घाटा हो रहा है। तो इसमें प्रश्न में क्या कह रहा था, प्रश्न में देखिए इसमें कह रहा था तो कंपनी को कितना लाभ या हानि होता है। तो देखिए कंपनी को लाभ होता है या हानि, वो सबसे पहले पता लगे। तो देखिए कंपनी को जो है लाभ इतना का हो रहा है, हानि इतना का हो रहा है, तो लाभ ज्यादा हो रहा है और हानि कम हो रहा है। तो यहाँ पर लिखेंगे लाभ जो है बड़ा है, लाभ बड़ा है किससे, हानि से। तो हम क्या करेंगे लाभ बराबर निकालेंगे, इससे लाभ हो रहा है, कंपनी को ज्यादा लाभ हो रहा है, तो हम क्या करेंगे लाभ बराबर निकालेंगे। लाभ इसमें लिख दीजिए तब, तब लाभ बराबर, लाभ बराबर क्या हो जाएंगे, इसमें से हम इसको घटा देंगे, तो यहाँ पर घटा दीजिए, यहाँ पर लिखेंगे चार हजार सॉरी चार लाख इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख घटाओ दो लाख चालीस हजार, दो तीन चार। अब इसको घटाइए तो इसमें देखिए कितना का लाभ हो रहा है, दो शून्य इसमें भी, दो शून्य इसमें भी, दो शून्य इसमें भी डाल दीजिए, घटाएंगे तो तीसरा शून्य इसमें भी, तीसरा शून्य इसमें भी, शून्य डाल दीजिए, चौथा शून्य इसमें भी, चौथा शून्य इसमें भी, शून्य डाल दीजिए, पांचवा शून्य यहाँ पर इसमें है और इसमें पांचवा शून्य नहीं है, तो इसमें से हो गया ये दस, दस में से हम यहाँ पर चार को घटाएंगे तो छः और ये बच गया कितना तीन, तीन में से दो को घटाएंगे तो एक, तो एक लाख साठ हजार का इसे लाभ हो रहा है। यही हो गया इसका उत्तर। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या चौदह का ए नंबर देख लिया। अब हम देख लेते हैं बी नंबर को। अब देखिए प्रश्न संख्या चौदह का बी नंबर, बी नंबर में कह रहा है कंपनी द्वारा चार हजार रेफ्रिजरेटर बेचने पर कंपनी कितना रंगीन टीवी बेचे कि उसे न लाभ हो और न ही हानि। प्रश्नों को समझिए, प्रश्न में क्या कह रहा है, प्रश्न में कह रहा है कंपनी अगर यहाँ पर चार हजार रेफ्रिजरेटर बेच रहा है तो कह रहा है कंपनी कितना रंगीन टीवी बेचे कि न तो उसे लाभ हो और न ही हानि हो। तो यहाँ पर देखिए कंपनी जो है चार हजार रेफ्रिजरेटर बेच रहा है, तो रेफ्रिजरेटर की संख्या दिया हुआ है, तो यहाँ पर लिखेंगे बेची गई रेफ्रिजरेटर की संख्या, संख्या बराबर दिया हुआ है, कितना दिया चार हजार है। तो यहाँ पर देखिए रेफ्रिजरेटर पर जो है प्रश्न संख्या चौदह को देखिए लाभ हो रहा है या हानि, रेफ्रिजरेटर पर देखिए यहाँ पर लाभ हो रहा है या हानि। देखिए रेफ्रिजरेटर पर जो है इनको साठ रुपये का हानि होता है, इसमें क्या करेंगे हम हानि निकालेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे बेची गई रेफ्रिजरेटर पर हानि बराबर, हानि बराबर, इसमें हानि निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक पर जो है साठ रुपये का हानि हो रहा है, तो चार हजार पर कितना हो जाएंगे, तो चार हजार को साठ से गुना कर दीजिए या फिर साठ को चार से गुना कर दीजिए। तो यहाँ पर साठ से हम चार हजार को गुना कर देंगे, अब देखिए इसको गुना कीजिए, छः को हम चार से गुना करेंगे, छः चौके चौबीस, और इसमें देखिए इसमें एक शून्य और इसमें तीन शून्य, तीन एक चार शून्य डाल दीजिए, एक दो तीन चार, तो दो लाख चालीस हजार का क्या हो रहा है यहाँ पर रेफ्रिजरेटर पर इनको हानि हो रहा है। तो देखिए इसमें कह रहा है कितना रंगीन टीवी बेचे कि न तो उसे लाभ हो और न ही हानि हो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लिखेंगे रंगीन टीवी बेचने की संख्या की संख्या बराबर कितना हो जाएंगे, हमें नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे, इसमें जो है यहाँ पर दो लाख चालीस हजार पर दो लाख चालीस हजार में क्या करेंगे, देखिए एक रंगीन टीवी बेचने पर हमें कितना रुपया का लाभ होता है, यहाँ पर देखिए एक रंगीन टीवी बेचने पर अस्सी रुपया का क्या होता है, इनको लाभ होता है। तो हम अस्सी से इसमें भाग दे देंगे, अस्सी से क्या करेंगे हम इसमें भाग देंगे। जब इसमें अस्सी से भाग देंगे, देखिए ये शून्य से ये शून्य काट दीजिए और आठ से काट देंगे तो देखिए आठ तिया के चौबीस और इसमें कितना तीन शून्य है, तीन शून्य डाल दीजिए। यानी कि अगर ये तीन हजार जो है यहाँ पर ये अगर रंगीन टीवी बेचे तो ना तो इसे लाभ होगा और ना ही हानि होगा, क्योंकि हमें पता है। देखिए इसमें समझाते हैं आप लोग समझिए, अगर यहाँ पर देखिए ये अगर चार हजार रंगीन टीवी बेच रहा है तो यहाँ पर कितना का यहाँ पर इनको हानि हो रहा है, चौबीस हजार सॉरी दो लाख चालीस हजार का। और अगर यहाँ पर देखिए ये अगर इतना रंगीन टीवी बेचे, रंगीन टीवी यहाँ पर देखिए तीन हजार है और तीन हजार एक रंगीन टीवी पर यहाँ पर कितना रुपया का लाभ हो रहा है, अस्सी रुपया का। और तीन हजार को हम अगर अस्सी से गुना करें तो इसमें भी हो जाएंगे दो लाख चालीस हजार। तो यहाँ पर देखिए इसका भी दो लाख चालीस हजार और इसका भी हो जाएंगे दो लाख चालीस हजार। तो यहाँ पर देखिए अगर ये तीन हजार रंगीन टीवी बेचे तो ना तो इसे लाभ होगा और ना ही हानि होगा। तो इस तरह से हमने प्रश्न संख्या चौदह तक इस वीडियो में देख लिया। नेक्स्ट वीडियो में लोग इनसे आगे देखेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।